आजकर लोग अगर देखा है तो रिलेशनिशिप को लेकर खासकर शादी शुदा लोग बहुत परिशान रहते हैं और इसमें बड़ा मजाग ही बनता है husband wife कर रिस्ते को लेकर तो क्या करन होता है क्या इसमें वास्तु भी कहीं पर कोई रोल नहीं भाता है क्या हमेशा कलेश कही बार कुछ ऐसे होता हमेशा लड़ाई होता है क्यों बात चल जाती है तो क्यों होता है वास्तु भी जमिदार है देखिए इसमें डग्टी का ग्रही स्थिती होता है तो इसमें अगर दोनों के आप सल्यूशन लेते हैं तो आपको निशितरुक से लाब मिलेगा आप उसको अच्छे से समझ सकेए तो घर का जो वास्नों की साफिशेगा तो मैरेस लाइस कर जो भाग होता है वह उस दिशा में अगर उस दिशा का जो है एक तो सापसुत्रा हो रूम हो अच्छे से है और उसका ब्लू रंग अगर करा दिया तो वह में बहुत अच्छा संसुतन हो जाएगा बहुत अच्छे से मेरेज चलने लगेगा और वहां यह ध्यान देना चाहिए वहां टॉयलेट नहीं आना चाहिए चुकि राहू आ महां बैड्रुम बना बैडरुम अब मैं को में बना सकते है यह वहां खिल को फिल्ड़ां बडरुम है तो सापसुत्रा हो आडब राड़ना चाहिए और वम्त पहन का प्ल्रन भाड हो ए दुख़। clear हो थ्याज़ को जता अगर इनेरजी ठीक हो लिये चया थुद्वान प पानी से डिलेटेड डाल दीए ठीक है तो वो बल देदेगा तो यह होता है वास्तु के हिसाब से घर में दामपत्य जीवन को ठीक करने का उसे एरिया का आपने ठीक कर लिया तो पॉसर जिसका भी किसी के घर में मैरेज लाइट में प्रॉब्लम में तो जाकर उठाकर देखे लिए तो एननडवलू आपका जुह हैदर मुड़ रहा है तो आपका जुह हैदर मुड़ रहा है